ये सत्र मौसम से तो जुड़ा हुआ है अब दिल्ली में भी वर्षा अपना दस्तक देना प्रारम किया है दिगी फिर भी नब बहार की गर्मी कम हो रही है और पता नहीं अंदर भी गर्मी कम होगी की नहीं होगी ये कालखंड एक प्रकार से बहुत महत्वपूर्ण है ये आजहादी के अमरित महत्वचव का कालखंड है पंदरा अगस का विशेश महत्वप है और आने वाले पचीज साल के लिए देश जब शताब्दी मनाएगा तो हमारी पचीज साल की यात्रा कैसी रहे हम कितनी तेज गती से चले कितनी नई उचाईयों को पार करे इसके संकल्प लेने का एक कालखंड है और उन संकल्पों के प्रती समर्पित हो करके देश को दिशा देना सदन देश का नित्तुत्व करे सदन के सभी मान्य सदस्य राष्ट में नई उर्जा भरने के लिए निमित्त बने उस अर्थ में ये सत्र भी बहुत महत्वपून है ये सत्र इसले भी महत्वपून है कि इसी समय राष्ट्पति पद और उपराष्ट्पति पद के चुनाव हो रहे हैं आज मत्दान भी हो रहा है और इसी कालखन में देश को नए राष्ट्पति नए उपराष्ट्पति उनका मारदर्शन प्रारंब होगा हम हमेशा सदन को संबाद का एक सक्षम माध्यम मानते हैं तीर्थक्षेत्र मानते हैं जहां खुले मन से संबाद हो जरुवत पड़े का वाद विवाद हो आलोचना भी हो बहुत उत्तम प्रकार का एनालिसिस करके चीजों का बारिकियों से विश्ट्लेशन हो ताकि नीती और निर्णयों में बहुती सकारात्म योगदान हो सके मैं सभी आदनिय सांसदों से यही आगर करूंगा कि गहन चिंतन गहन चर्चा उत्तम चर्चा और सदन को हम जितना ज्यादा प्रोडक्टिव बना सके सदन को जितना ज्यादा फूटफुल बना सके इसलिए शबका सयोग हो और सबके प्रयास से ही लोक्तुंत्र चलता है कि सबके प्रयास से सदन चलता है कि सबके प्रयास से ही सदम उत्त्म निने करता है और इसलिए सदन की गरिमा बढ़ाने के लिए भी हम सब अपने कर्तवियों का निर्वा करते हुए इस सत्र का राष्ट हित में सरबाती को प्योग करे और हर पल याद रखे कि आज़ादी के लिए जिनों ने अपनी जवानी खपा दी अपना जीवन खपा दिया जिन्द की जेलों में काटी कुछ ने शहादत शुकार की उनके सपनों को ध्यान में रखते हुए और जब पंदर आगस सामने है तब सदन का सरबादिक सकारात्म प्योगों यही मेरी सबसे प्रार्तना है आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद